नमस्कारम दोस्तों, एक सवाल आया है कि अहंकार क्या होता है, कृपया इसे समझाएं। तो दोस्तों, अहम का अर्थ होता है मैं, और जब ये मैं इस शरीर का आकार ले लेता है तो यही अहंकार हो जाता है। यह मैं जो हमारा निज स्वरूप था उसको भूल करके इस शरीर और इस शरीर से जुड़ी हुई सारी चीजों को जब अपना मान लेता है तो यही अहंकार होता है। मेरा होना तो शाश्वत है, लेकिन इस मेरे होने ने जब इस शरीर का आकार लिया, इस शरीर पिंड को अपना माना, तो झंझट शुरू हो गया। क्या वास्तव में ये शरीर मैं हूं? क्या इसके जो अंग हैं वो मैं हूं? क्या फेफड़े में हूं? क्या ये जो दिल है वो मैं हूं? क्या ये जो सिर है वो मैं हूं? क्या ये जो बाल हैं वो मैं हूं? यदि मैं इन शरीर के सारे अंगों को देखूं तो क्या वो मैं हूं? अभी मैंने दाल चावल खाए हैं और वो दाल चावल मांस मज्जा रक्त में बदल करके यह शरीर बन गए, तो क्या वो दाल चावल मैं हूं? मैं अपने शरीर के अंगों को दान कर देता हूं, मैं अपनी आंखें किसी को दे देता हूं, तो अब मेरे पास आंखें ना रहीं, तो क्या वास्तव में मेरा होना नहीं रहा? मेरा जो हृदय है वो किसी और शरीर में ट्रांसप्लांट कर दिया गया, अब मेरा हृदय उसके शरीर में धड़कता है, तो मुझ टोंटी बेसनल का हृदय जब दूसरे व्यक्ति में धड़का तो क्या वो व्यक्ति टोंटी बेसनल हो गया? इन सब बातों से यह स्पष्ट होता है कि यह जो शारीरिक अंग हैं वो मैं नहीं हूं, और इन सब शारीरिक अंगों के संग्रह को हम हम मान बैठे हैं। इन सब बातों से हमारी जब संतुष्टि नहीं होती है तो हम कहते हैं कि मैं डॉक्टर हूं, मैं पुलिस हूं, मैं नेता हूं। हम अपने अहम का और अधिक विस्तार करते चले जाते हैं। फिर हम कहते हैं यह पत्नी मेरी है, फिर हम कहते हैं यह बेटा मेरा है, फिर हम कहते हैं यह बेटी मेरी है। अभी हमारा जो अहम था वो इस शरीर तक सीमित था, लेकिन अब हमारे अहम ने विस्तार किया और उसका विस्तार तमाम शरीरों तक, तमाम वस्तुओं तक हो गया। अभी कोई व्यक्ति हमारे पेशे को गाली देता था, हमारे इस शरीर को गाली देता था, तो हमें बड़ा कष्ट होता था। लेकिन अब कोई व्यक्ति हमारी जहां पहचान जुड़ गई, हमारी पत्नी को कोई गाली देता है तो हमें बड़ा दुख होता है। हमारे बेटे को कोई गाली देता है तो हमें बड़ा दुख होता है। हम कहते हैं हमारे बेटे को गाली दी, ये अहंकार है। ये हमारे जो अहम का आकार था उसने अपना बड़ा रूप धारण कर लिया है। किसी दूसरे की बीवी को कोई गाली दे, हमें कोई दुख नहीं होता। किसी दूसरे की बीवी को कोई भगा ले जाए, हमें कोई दुख नहीं होता। लेकिन हम अपनी बीवी को किसी भी आदमी से जरा सी बात करते हुए देख लें तो हमें बड़ा दुख होता है, क्योंकि हमारे अहंकार को चोट लगती है। क्योंकि हमने अपने अहंकार को मजबूत से मजबूत बनाने की कोशिश की। हमने कहा हमारी पत्नी है तो बड़ी पतिव्रता होगी। हमने कहा हमारा बेटा है तो हमारा बेटा बड़ा आज्ञाकारी होगा। और इस तरीके से हम अपने अहम को मजबूत से मजबूत करते चले जाते हैं और फिर उस पर जरा सी भी चोट लगती है तो हम दुखी और दुखी और दुखी होते चले जाते हैं। तो इस शरीर का और हमारी चेतना का जो सबसे बड़ा बंधन है वो अहंकार है। अहंकार ने ही हमारी चेतना को जो शाश्वत है, जो हमेशा रहती है, जो हमारा होना है, उसको इस शरीर से और इस शरीर से जुड़े हुए सारे अनित्य संसार से बांध रखा है। जितना जितना अहंकार फैलता चला जाता है उतने उतने बंधन मजबूत होते चले जाते हैं और उतने उतने कष्ट बढ़ते चले जाते हैं। क्योंकि अभी कोई इस शरीर को सुई चुभोता है तो दर्द होता है, फिर इस शरीर से जुड़े हुए जितने रिश्ते नाते हैं उनको कोई सुई चुभोता है तो हमें दर्द होता है। लोग कहते हैं यह जमीन मेरी है। ऐसा कहने वाले ना जाने कितने लोग इस जमीन पर पैदा होते हैं और इसी जमीन में खाक हो जाते हैं, उनका कोई अस्तित्व नहीं बचता है। और अज्ञानवश इस बाहर के संसार को ही नित्य मान लेना, इस शरीर को ही नित्य मान लेना, यह अहंकार है। और यह अहंकार जितना बढ़ता चला जाता है उतने ही हम अपने निज स्वरूप से, अपने प्रेम आनंद मौन से दूर होते चले जाते हैं। धन्यवाद।